Hi friends, online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपका जो वीडियो है आपके लिए एक न्यूज़ है और न्यूज़ ये अच्छी न्यूज़ नहीं है क्योंकि प्राइमरी स्कूल में शिक्षक भर्ती के लिए यदि आपने DLED किया है और जो DLED यदि इस जगह से किया है तो वो DLED आपका मान्य नहीं होगा। जी हाँ, आप समझ गए होंगे हम किसकी बात कर रहे हैं। ये आज के पेपर की न्यूज़ है। चलिए आइए हम देखते हैं और हम आपको बताते हैं कि आखिर न्यूज़ क्या है, क्यों जो जहाँ से DLED किया गया है वो मान्य क्यों नहीं है। पूरी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। चलिए फिर देखते हैं वो न्यूज़। तो फ्रेंड्स, ये जो खबर है ये आपकी लाइव हिंदुस्तान की है और विशेष संवाददाता के द्वारा दी गई है, राज्य मुख्यालय से निकाली गई है। और आप यहाँ पे जैसा देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्राइमरी स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए यहाँ से की गई DLED मान्य नहीं है। चलिए आइए हम पूरी इन्फॉर्मेशन देखते हैं कि कहाँ से की गई DLED जो है वो मान्य नहीं है और ऐसा क्यों है, इसका रीज़न क्या है। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं कि आ, सरकारी प्राइमरी, ये न्यूज़ बारह की है, यानी आज की ही है कि सॉरी इलेवन की, यानी कल की है कि सरकारी प्राइमरी स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए NIOS यानी नेशनल स्कूलों से जिन लोगों ने DLED किया है, नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी से, नेशनल ओपन स्कूल से जिन लोगों ने, यानी NIOS से जिन लोगों ने DLED किया है, करने वाले पात्र नहीं है। रीज़न क्या है, चलिए आइए पूरी इन्फॉर्मेशन हम इसमें देखते हैं और बताते हैं आपको कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी NCTE ने इस संबंध में स्पष्ट कर दिया है कि स्कूलों में पढ़ा रहे अप्रशिक्षित शिक्षक NIOS से DLED कर सकते हैं, लेकिन शिक्षक भर्ती में इसे मान्यता नहीं दी गई है। ये न्यूज़ कल की है, कोई आ, आ, दो या चार या पाँच दिन पहले की न्यूज़ नहीं है। और NIOS ने 18 माह का DLED कोर्स करवाता है। NIOS का काम ही है 18 मंथ का DLED कोर्स करवाने का। देखिए NCTE ने भी ये क्लियर कर दिया है यहाँ पे। लेकिन NCTE ने बिहार राज्य को भेजे गए स्पष्टीकरण में साफ किया है कि शिक्षक भर्ती के लिए न्यूनतम शिक्षक योग्यता में कोई छूट नहीं दी जाएगी। देखिए यहाँ पे NCTE ने एक रूल बना दिया है क्योंकि बिहार में अब जो एग्ज़ाम्स और शिक्षक भर्ती होने वाली है तो उसमें NCTE ने बिहार राज्य को एक स्पष्टीकरण भेज दिया है और जिसमें साफ साफ कह दिया है कि शिक्षक भर्ती के लिए जो न्यूनतम शिक्षक योग्यता होती है उसमें कोई छूट नहीं दी जाएगी। यानी कि जो दो साल का शिक्षक भर्ती कोर्स जो दो साल का होता है तो उसमें कोई छूट नहीं दी जाएगी। यानी जिन लोगों ने टीचिंग सर्टिफिकेट या टीचिंग डिग्री ली है लेकिन दो साल का उनका कोर्स है, वही एलिजिबल होंगे। सरकारी सहायता प्राप्त या निजी स्कूलों में पहले से पढ़ा रहे शिक्षक यदि प्रशिक्षित नहीं हैं तो वे NIOS के माध्यम से 18 महीने का DLED कोर्स कर सकते हैं। एनसीटी ने ये कहा था कि जो लोग सरकारी या प्राइवेट स्कूलों में पढ़ा रहे हैं और वो अनट्रेंड हैं, ट्रेंड नहीं है, तो ट्रेंड होने के लिए वो जो है NIOS से DLED कर सकते हैं। यहाँ पे एनसीटी ने बिल्कुल स्पष्ट और क्लियर यहाँ पे लिखा है। चलिए आइए आगे देख लेते हैं। एनसीटी ने यह भी कहा कि एन NIOS ने 22 सितंबर 2017 के आदेश के बाद सरकारी, प्राइवेट और अनुदानित प्रारंभिक विद्यालयों में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के लिए ही DLED कार्यक्रम चलाया है। देखिए यहाँ पे एनसीटी ने ये कहा है, यानी एनसीटी ने स्वीकार किया है, उसने NIOS को परमिशन दी थी कि NIOS जो है वो DLED कोर्स कराए और 22 सितंबर 2017 के आदेश के बाद ही जो कि एनसीटी ने दिया है आदेश कि जो सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में जो टीचर हैं और जो अप्रशिक्षित हैं उनको शिक्षित करने के लिए DLED कार्यक्रम चलाया जाए। और यह कार्यक्रम मुख्यतः इसी उद्देश्य से चलाया गया है क्योंकि 2011 में शिक्षा का अधिकार कानून लागू होने के बाद कई ऐसे स्कूल हैं जहां अप्रशिक्षित शिक्षक पढ़ा रहे हैं। पूरे देश में NIOS ने लगभग 12 लाख युवाओं ने DLED किया है। यानी कि बहुत से ऐसे स्कूल थे जहां पे अनट्रेंड टीचर थे, उन टीचरों को ट्रेंड करना था और इसलिए एनसीटी ने NIOS से कहा था कि जो ये है एक प्रशिक्षण जो कार्यक्रम जो है वो चलाया जाए अनट्रेंड टीचर के लिए, उनको ट्रेंड किया जाए। और NIOS ने जो है ये कार्यक्रम चलाया, उनको ट्रेंड किया, लेकिन जो ड्यूरेशन था वो 2017 से 2019 था, दो साल का था, लेकिन इसको ख़त्म 18 महीने में ही कर दिया गया। अब लिहाजा ये युवा जो हैं अब कोर्ट जाने की तैयारी में है। यूपी में शिक्षक भर्ती के लिए स्नातक के बाद दो वर्षीय DLED यानी जिसका प्रचलित नाम बीटीसी है, TET और शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा ली जाती है और इसके बाद ही मेरिट बनाई जाती है। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि यूपी में जस्ट अपोजिट होता है, सभी जगह जो DLED होता है वो ट्वेल्थ के बाद होता है, लेकिन यूपी में जो DLED है वो एक ग्रेजुएशन यानी स्नातक के बाद होता है, जिसको पहले बीटीसी के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब जो है उसको DLED के नाम से जाना जाता है, नाम चेंज कर दिया गया है। और फिर उसके बाद जो है लोग tet यानी टेट के एग्ज़ाम में बैठते हैं और इसके बाद वैकेंसीज आती हैं और उसके लिए जो है शिक्षक भर्ती, उसके शिक्षक भर्ती यानी जो शिक्षक की वैकेंसीज आती हैं, फिर उसके एग्ज़ाम्स लिए जाते हैं, जो टेट पास हुए होते हैं सिर्फ वही इस एग्ज़ाम में सम्मिलित होते हैं। यूपी का ये रूल है और उसके बाद मेरिट लिस्ट बनाई जाती है और उन्हें फिर जॉब दी जाती है। तो फ्रेंड्स, ये जो न्यूज़ है वो ग्यारह सितंबर यानी इलेवन सितंबर की है, यानी ये न्यूज़ कल की है, आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे स्पष्ट कह दिया गया है, सीधे सीधे कह दिया गया है कि प्राइमरी स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए जो लोग NIOS से DLED किए हैं वो मान्य नहीं होंगे। देखिए, इस समय डेली पेपरों में यही आ रहा है, अब किस पेपर पे ट्रस्ट करें किस पे नहीं करें। आप कहते हैं कि हम लोग हम ऐसे वीडियोज़ आपको बना के लाते हैं, बताते हैं, तो हमारा मकसद सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देना है, जानकारी देना है। और हम आपसे हर एक वीडियो में यही कहते हैं कि आप वेट करिए, ट्रस्ट करिए NIOS पे, क्योंकि उसने आपको DLED कराया है तो उस पर आपको यकीन होना चाहिए। और साथ ही साथ में चेयरमैन आपके साथ में हैं। इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें मैंने बताया था कि चेयरमैन ने एनटीसी से सवाल पूछा है, आप लोगों ने कहा कि हम वही वीडियो क्यों डाल रहे हैं, तो हम आपको बताना चाहते हैं, online preparation का सिर्फ बताने का मकसद है कि आप ये सोच रहे होंगे कि कोई कुछ क्यों नहीं कर रहा है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो NIOS है वो भी लगा हुआ है, जब से उसको भी एक खबर मिली है कि जो एनसीटी है उसने DLED को मान घोषित कर दिया है। आप कहते हैं कि कोई वीडियो क्यों नहीं आप दिखाते हैं उनके द्वारा, आप पेपर के माध्यम से क्यों दिखा रहे हैं, तो जब उन्होंने वीडियो रिलीज ही नहीं किया तो हम वीडियो कहाँ से आपको दिखाएं। हम तो न्यूज़ आपको वही दिखा सकते हैं जो पेपर में आ रही हैं, और जब भी वीडियो आएगा तो NIOS की वेबसाइट पे डाला जाएगा तो ज़रूर आपको बताया जाएगा। तो आप समझदार हैं और इस चीज़ को समझिए कि आप तक न्यूज़ को, आप तक हर एक इन्फॉर्मेशन को पहुंचाना हमारा काम है। सही गलत का फैसला निर्णय करना आपका काम है। हम आप, हम अब भी आपसे कह रहे हैं, कह रहे हैं online preparation कह रहा है, ऐसा नहीं है। आपका DLED जो है वो मान्य है, बिल्कुल मान्य होगा। और जो चेयरमैन है उन्होंने आपको एक हिंट भी दे दिया है। अगर मैं इसको अलग से वीडियो बनाऊं तो आप कहेंगे फिर वही मैं पुरानी न्यूज़ लेके आ रही हूँ। तो चेयरमैन ने आपको खुद कह दिया है कि आप कोर्ट जा सकते हैं, आपके पास कोर्ट जाने का मौका है, तो आप कोर्ट भी जाइए, क्यों नहीं, ज़रूर जाइए, क्योंकि ये जो ये DLED है वो मान्य है। दो साल आपने इसमें लगाए हैं, आपने मेहनत लगाया है, आपने पैसा लगाया है, आप कितनी सारी उम्मीदें इस DLED से जुड़ी हुई हैं कि ट्रेंड होने के बाद जो है कहीं भी वैकेंसीज निकलती है तो आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे वैकेंसीज आती जा रही हैं स्टेट में, इस DLED को इस DLED की मान्यता को लेकर सवाल उठते जा रहे हैं, इसको अवैध घोषित किया जा रहा है। बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए। online preparation आपके साथ में है और आप बताइए हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, क्योंकि आपको न्यूज़ पहुंचाने के सिवा कोर्ट नहीं जा सकते, क्योंकि कोर्ट जाने का काम आपका है। हम आपका सपोर्ट कर सकते हैं अपने इस ऑनलाइन के माध्यम से, इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, लेकिन सवाल उठाना, कोर्ट में जाना आपका काम है, क्योंकि DLED आपने वहाँ से किया है। तो online preparation का सजेशन है कि वेट करिए, परेशान मत होइए, निश्चिंत रहिए, आपका DLED जो है वो मान्य है, वैध है, हर एक एग्ज़ाम के लिए, हर एक जॉब के लिए जो है आप एलिजिबल होंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करें तो पॉजिटिव करें, निगेटिव के लिए आप डिसलाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए फिर, क्योंकि जो लोग निगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं, निगेटिव कमेंट्स का मतलब यहाँ पे ये है कि आप अपने विचार निगेटिव में रखिए, लेकिन वर्ड अच्छे यूज करिए। यदि आप अच्छे वर्ड यूज नहीं करते हैं तो हम उनको हाइड कर देते हैं और अपने चैनल से बाहर कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। मैं आपको एक बार अगेन फिर बता दूं, तो आपको वीडियो अच्छा नहीं लगा तो आप डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन अगर यदि आप रॉन्ग वर्ड यूज करेंगे तो हम आपको अपने चैनल से जो है ब्लॉक कर देंगे। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।